Welcome to my YouTube channel Adarsh Institute of English. आज की वीडियो का टॉपिक एडजेक्टिव। एडजेक्टिव में इसके सिक्स पार्ट हो गए थे, ये आज नंबर सात है डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, जिसकी हिंदी होती है संकेतवाचक सर्वनाम। इसकी डेफिनेशन क्या होगी? डेफिनेशन है द एडजेक्टिव्स बे एडजेक्टिव्स, पहले डेफिनेशन देखते हैं। The adjectives which are used for demonstration are called demonstrative adjective. मतलब द एडजेक्टिव्स वे विशेषण which are used जिनका प्रयोग होता है फॉर डेमोन्स्ट्रेशन संकेत के लिए, वे विशेषण जिनका प्रयोग संकेत के लिए करते हैं उन्हें कहते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स, उन्हें डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स कहते हैं। ये कौन-कौन से होते हैं? संकेत किससे करते हैं? ये लिखा हुआ है संकेत, इससे ये साफ से होता है कि क्या होंगे, this, that, these, those, some, any, ये सभी डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स हैं। दिस, दिस मीन्स ये, दैट मीन्स वह, दीज मीन्स ये, और दोज मीन्स वे, और सम कोई, एनी कोई, ये तो होंगे। तो इसमें इसके एग्जाम्पल्स हैं। पहला एग्जाम्पल है दिस बुक इज बोरिंग, ये बुक बोरिंग है। सेकंड एग्जाम्पल है दैट बॉय इज ऑनेस्ट, वह लड़का ऑनेस्ट है, ईमानदार है। दोज पेन्स आर ब्लैक, वे पेन ब्लैक हैं। अब ये देखिए ये क्या है, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, मतलब संकेतवाचक सर्वनाम। अब पहला एग्जाम्पल है दिस बुक इज बोरिंग। अब जो बुक है, बुक क्या है, बुक एक नाउन है, और दिस क्या है, एक एडजेक्टिव है। कौन सा, डेमोन्स्ट्रेटिव। कैसे, ये बुक मीन्स किताब, अब लिखा है दिस बुक ये किताब। जब नाउन के पहले कोई वर्ड आता है उस नाउन की विशेषता बताने के लिए तो उसी को बोलते हैं एडजेक्टिव। और दिस, दैट, दीज, दोज ये सब कौन से हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव। तो इस तरह से क्या हो जाएगा, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। सेकंड एग्जाम्पल है दैट बॉय। अब ये बॉय है, बॉय क्या है, ये भी एक नाउन है, ये नाउन है, इसके पहले क्या है दैट, और दैट क्या हो जाएगा, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। लास्ट एग्जाम्पल है those pens are black. Those pens way pen, are black black हैं, वे पेन ब्लैक है, वे पेन। तो दोज पेन्स, पेन्स तो नाउन हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव। कौन सा एडजेक्टिव हो जाएगा, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। तो ये था डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। तो this, that, these, those, some, any, ये सब क्या हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स। ये सम है, एनी है, ये एडजेक्टिव हैं ये भी। जैसे any boy, some बॉयज कह सकते हैं ये। आगे है, ये तो इतना था डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। उसके बाद आता है, इसके बाद है ये, इसके बाद आता है kinds, kinds of demonstrative adjective. जो डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है इसके प्रकार, इसके प्रकार होते कितने हैं? ये होता है दो प्रकार का। फर्स्ट है डेफिनेट डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, सेकंड है इंडेफिनिट डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। क्या मतलब हुआ? जो पहला वाला है डेफिनेट मीन्स निश्चित, डेमोन्स्ट्रेटिव संकेतवाचक, एडजेक्टिव विशेषण, निश्चित संकेतवाचक विशेषण, और ये होता है अनिश्चित संकेतवाचक विशेषण। इनकी कैटेगरी दोनों की अलग-अलग डिफरेंट है। अब पहले हम क्या है, जिससे पहले कराए थे this, that, these, those, such, the same, ये सभी क्या हो गए डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, और कौन से वाले डेफिनेट। और जो सेकंड में है ये सम है, एनी है, असर्टेन है, केवल सर्टेन है, अदर है, अनदर है, एनी अदर है, ये सभी क्या हैं? ये सभी हैं इंडेफिनिट डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। ये तो डेफिनेट क्यों है? ये कहते हैं this boy, ये लड़का, तो ये तो निश्चित हो गया ये लड़का, यानी इसके अलावा कोई दूसरा नहीं है। दैट वह लड़का, इसके अलावा भी दूसरा नहीं है। बट ये ये वाले हैं सम मीन्स कोई, एनी मीन्स कोई, अ सर्टेन मीन्स अज्ञात, सर्टेन कोई, अदर दूसरा, अनदर दूसरा, एनीदर कोई दूसरा। इसका मतलब ये निश्चित नहीं है। अगर कह दिया जाए कि यहाँ पर अदर अनदर दूसरा व्यक्ति आया, अब दूसरा हमें नहीं पता कौन सा है दूसरा। अ सर्टेन मीन्स अज्ञात व्यक्ति आया, तो अज्ञात में क्या पता कौन है ये। इस तरह से ये जो पहले वाले हैं ये, ये सभी हैं इन डेफ मतलब डेफिनेट डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, और जो सेकंड वाले ये वाले हैं ये सब हैं इंडेफिनिट डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, फर्स्ट एग्जाम्पल है some mister Tomar is looking for you. Some means कोई, और सम मीन्स कोई, यहाँ सम का मतलब कोई का मतलब क्या हुआ, इस कोई का मतलब है अज्ञात, इसका मतलब है अज्ञात। इसका मतलब क्या हुआ, some mister Tomar is looking for you, अज्ञात कोई अज्ञात मिस्टर तोमर आपको ढूंढ रहे हैं, खोज रहे हैं, ये तो जाएगा। और सेकंड एग्जाम्पल है you met a certain man yesterday, ये तुम मेट मिले अ सर्टेन मैन, यहाँ भी सर्टेन का मतलब क्या हुआ, इस सर्टेन का मतलब भी हुआ अज्ञात।
तो क्या हो जाएगा कि तुम, यस्टरडे मीन्स कल, मैन आदमी, अ सर्टेन अज्ञात, तुम कल एक अज्ञात व्यक्ति से मिले, इसका ये मतलब हो जाएगा। तो इस तरह से ये जो एग्जाम्पल थे, बाकी तो हो ही जाएंगे कि एनी बॉय या this, this pen that pen, ये करा भी दिए। ये जो तो, ये जो दो थे, जैसे ये है सम वाला और ये अ सर्टेन वाला, ये थोड़े डिफरेंट थे, इन दोनों के एग्जाम्पल करा दिए। तो ये था काइंड्स ऑफ डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। इसके बाद आ गया ये नंबर आठ, इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव। इंटेरोगेटिव मीन्स प्रश्नवाचक और एडजेक्टिव विशेषण, प्रश्नवाचक विशेषण। तो इसका नाम है इंटरोगेटिव एडजेक्टिव। तो इसकी डेफिनेशन यही तो होनी चाहिए कि वे विशेषण जिनका प्रयोग कोई क्वेश्चन पूछने के लिए करते हैं उन्हें इंटरोगेटिव एडजेक्टिव कहते हैं। तो डेफिनेशन यही है इसकी, the adjectives which are used for asking a question are called interrogative adjective. मतलब वे विशेषण which are used जिनका प्रयोग किया जाता है फॉर आस्किंग पूछने के लिए, अ क्वेश्चन एक प्रश्न, आर कॉल्ड पुकारते हैं इंटरोगेटिव एडजेक्टिव प्रश्नवाचक विशेषण। वे विशेषण जिनका प्रयोग किसी क्वेश्चन को पूछने के लिए करते हैं उन्हें इंटरोगेटिव एडजेक्टिव कहते हैं। कौन-कौन से हैं ये? व्हाट है, विच है, हुज है, ये तीनों हो जाएंगे। What means क्या, which means कौन सा, हुज मीन्स किसका। तो इनका जो है प्रयोग करते हैं क्वेश्चन पूछने के लिए। एग्जाम्पल है इसका, फर्स्ट एग्जाम्पल है what book do you like. अब हर एग्जाम्पल में जितने भी एग्जाम्पल्स हैं इन सब में एक चीज़ कॉमन है, वो देखना। सेकंड एग्जाम्पल है which pen is yours. Third example है हुज बुक इज दिस। और लास्ट वाला एग्जाम्पल ये गलत है। तो इसमें क्या है, what book do you like, what book कौन सी किताब, मतलब क्या किताब, do you like तुम्हें पसंद है, तुम्हें क्या किताब पसंद है। इस एग्जाम्पल से पहले ये देखना, फॉर एग्जाम्पल ये एक एग्जाम्पल है what do you do, ये एक एग्जाम्पल है। What do you do, तुम क्या करते हो, ये तो मतलब हुआ। तो यहाँ पर व्हाट है, ये एक एडजेक्टिव नहीं है, जबकि यहाँ भी व्हाट है। तो एडजेक्टिव कब होगा, जब एडजेक्टिव के बाद कोई नाउन दिया होगा, उसी नाउन की विशेषता बताता होगा। तो इस तरह से ये नहीं है, ये प्रोनाउन हो जाएगा। तो इसमें ये क्या है, तो first example what book do you like, तुम्हें कौन सी किताब पसंद है। तो व्हाट क्या है, एक एडजेक्टिव, और कौन सा इंटरोगेटिव। सेकंड एग्जाम्पल है विच पेन इज योर्स, ऐसे ये है विच पेन इज योर्स। यहाँ पर ये नहीं कह सकते कि विच इज योर पेन्स। अगर ये कह दिया जाए कि which is your pen, जैसे ये एग्जाम्पल है विच इज़ योर पेन, तो ये कहें विच, ये विच एक प्रोनाउन हो जाएगा, ये एडजेक्टिव नहीं है। एडजेक्टिव कब होगा? जब इसके तुरंत बाद में एक नाउन होगा। जैसे कि ये एग्जाम्पल है विच, तुरंत एक नाउन है, इज योर्स, तुम्हारा पेन कौन सा है, ये हो गया। थर्ड एग्जाम्पल है whose book is this, whose book is this, whose के तुरंत बाद क्या है? एक नाउन, इसलिए ये भी क्या है? एक इंटरोगेटिव एडजेक्टिव। लास्ट एग्जाम्पल लिखा है what are you doing, what are you doing, तो व्हाट तो है, व्हाट क्या है एक, और व्हाट का यूज भी किया गया है किसी क्वेश्चन को पूछने के लिए, लेकिन यहाँ पर व्हाट के तुरंत बाद में हेल्पिंग वर्ब दी है ये, और हेल्पिंग वर्ब ना होकर इसके तुरंत बाद में दिया होता अगर कोई नाउन, तब ये क्या होता है? इंटरोगेटिव एडजेक्टिव, ये इसमें प्रोनाउन हो जाएगा, इसलिए ये सेंटेंस इसके रिगार्डिंग ये गलत है। क्या होना चाहिए था? व्हाट के तुरंत बाद में होता कोई एक नाउन, तब ये कहलाता इंटरोगेटिव एडजेक्टिव, इसलिए सेंटेंस रॉन्ग हो जाएगा। ये तीनों सही हैं। What book do you like, second वाला which pen is yours, third वाला हुज बुक इज दिस, ये था। उसके बाद आता है अगला वाला, ये है नंबर नौ, एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव। एम्फेसाइज होता है दबाव डालना, और तो इसकी क्या हो जाएगी हिंदी, दबाव सूचक सर्वनाम। तो इसकी डेफिनेशन हो जाएगी व्हेन यानी जब, ओन और वेरी, जब ओन और वेरी आर यूज्ड, इनका प्रयोग होता है बिफोर पहले, अ नाउन एक नाउन के पहले, for emphasising the noun, noun पर प्रभाव जमाने के लिए। तो क्या मतलब हुआ, जब इनका प्रयोग करते हैं प्रभाव जमाने के लिए तो क्या कहलाते हैं ये, एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव। ये तो होगा। फिर से देखते हैं एक बार और कि ये दो वर्ड हैं, एक है ओन और एक है वेरी, दो वर्ड हैं ये। जब ओन और वेरी का प्रयोग करते हैं किसी नाउन के पहले, और क्यों करते हैं, उस जिस नाउन के पहले करते हैं उसी नाम, उसी नाउन पर दबाव डालने के लिए, तो ये कहलाता है एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव, दबाव सूचक सर्वनाम। तो हिंदी अगर बोली जाए तो क्या हो जाएगी, जब ओन और वेरी का प्रयोग नाउन के पहले करते हैं, उसी नाउन के पहले जिस नाउन पर दबाव डालते हैं, तो कहलाता है एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव। जैसे एग्जाम्पल है, पहला एग्जाम्पल है he saw his beloved with his own eyes. He saw उसने देखा, हिज बिलव्ड अपनी प्रेमिका के लिए, विद साथ में हिज, हिज क्या है, हिज एक एडजेक्टिव तो है, और हिज के आगे जो आया है ओन, ओन बिल्कुल बिल्कुल सगा। वैसे ही ओन जब आता है तो ओन के पहले पजेसिव एडजेक्टिव आता है, उसके बाद इसका प्रयोग करते हैं। तो क्या हो जाएगा, ही सा his beloved, उसने अपनी प्रेमिका को देखा विद his own eyes, अपनी खुद की आँखों से। तो क्या हो जाएगा ये, मतलब अभी तो है, जैसे ये वाला एग्जाम्पल है, हिज है, हिज आया है, हिज क्या है ये, हिज है अपने की अंग्रेजी, है ना, ये अपने की अंग्रेजी है, तो अपने की है और अपने की ये भी है। तो अपने की जब ये आ गई तो ये इसके लिए तो आया है अपनी आँखों से, लेकिन उसी के तुरंत बाद क्या है, उसी के तुरंत बाद दिया है ओन। तो इस ओन आने से जो ज़्यादा दबाव पड़ गया इस पर, किस पे, आँखों पे। मतलब अभी ये था, अगर ये यहाँ पर ओन नहीं होता, ये नहीं होता, तो क्या था, he saw his beloved with his eye, उसने अपनी आँखों से अपनी प्रेमिका को देखा। तो ये जो आँखें हैं इस पर कोई दबाव नहीं बना। अब जब एग्जाम्पल में लिख दिया ओन, तो क्या हो गया, उसने ही saw his beloved with his own eyes, उसने अपनी खुद की आँखों से अपनी प्रेमिका को देखा, तो जो खुद लग गया ये, इससे इस पर थोड़ा दबाव बन गया, तो ये क्या हो गया, एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव। सेकंड एग्जाम्पल है, she killed her husband with before her very eyes. She killed, उसने मार दिया, हर हस्बैंड अपने पति के लिए, उसने अपने पति को मार दिया, बिफोर हर वेरी आइज, अपनी आँखों के ही सामने। तो एक तरह से एक एग्जाम्पल ये हो जाएगा, ये दो एग्जाम्पल हो गए इसके। आगे है फिर ये है नंबर दस, एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव, आश्चर्य सूचक सर्वनाम। डेफिनेशन क्या होगी, व्हेन मतलब जब, what is used for the meaning of surprise it is called exclamatory adjective. तो क्या मतलब हुआ, व्हेन जब, what what के लिए इज यूज्ड प्रयोग करते हैं, फॉर द मीनिंग अर्थ निकालने के लिए, कौन सा, सरप्राइज का, इट इज कॉल्ड इसे पुकारते हैं एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव, तब इसे एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव पुकारते हैं। तो मतलब ये हुआ व्हाट है ये, जब इस व्हाट का प्रयोग इस तरह से करते हैं जो इस सेंटेंस में सब, सरप्राइज पैदा करे, तो ये क्या कहलाएगा, एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव। तो एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, फर्स्ट एग्जाम्पल है what an ugly woman, second है what a big building it is, third है व्हाट अ बिग फूल। ये तो है। तो जो फर्स्ट एग्जाम्पल था व्हाट, अभी इससे पहले जो एग्जाम्पल कराए थे व्हाट आया था उसमें भी, लेकिन व्हाट का तुरंत क्या आया था, एक नाउन, अब भी नाउन है, लेकिन उस नाउन के पहले एक आर्टिकल है, क्या है, एन, यहाँ पर क्या है ए, यहाँ पर भी है ए। तो इस तरह से व्हाट एन अगली वुमेन, कैसी बदसूरत महिला या कितनी बदसूरत महिला। तो जो ये कहा जा रहा है कि कितनी बदसूरत महिला, तो उसके लिए सरप्राइज है ये कि मतलब महिला कुछ ज़्यादा ही बदसूरत है, ये कहने का तात्पर्य है उसका। तो क्या हो जाएगा, व्हाट एन अगली वुमेन, तो व्हाट क्या है, एक इंटर एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव। और सेकंड एग्जाम्पल है what a big building it is, ऐसी व्हाट ये है, फिर एक आर्टिकल है, फिर दिया है नाउन। इस तरह से क्या हो जाएगा, एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव। लास्ट एग्जाम्पल है व्हाट अ बिग फूल, कितना बड़ा मूर्ख, मतलब व्हाट है ये, ये व्हाट है, व्हाट क्या है, एक, ये एक एडजेक्टिव है। और तुरंत इसके बाद में ए, ए क्या है, एक आर्टिकल है, ये तो हो जाएगा। तो इस तरह से ये क्या हो जाएगा, व्हाट अ बिग फूल, कितना बड़ा मूर्ख। तो जो मूर्ख है इसके लिए कहा गया है व्हाट, और व्हाट अ बिग फूल, ये कितना बड़ा मूर्ख का मतलब क्या हुआ कि बहुत बड़ा मूर्ख है, बहुत अधिक मूर्ख है। तो ये था एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव, यही थे। तो आज की वीडियो में देखे, यहाँ से देखे थे। पहला था डेमोन्स्ट्रेटिव जो सातवें नंबर का था, ये करा दिया था, ये सब करा दिए डेमोन्स्ट्रेटिव, ये सब हो गए। और उसके बाद आ गया ये, और उसके बाद ये वाला था एक्सक्लेमेटरी, ये वाला एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव, ये भी आज कंप्लीट हो गया। इस तरह से आज की वीडियो में जो हम चला रहे थे अभी एडजेक्टिव, ये कम्प्लीटली मतलब फिनिश्ड हो गई है। अब सेकंड या इसके बाद जो वीडियो होगी उसमें देखेंगे वर्ब या एडवर्ब, इनमें से किसी एक टॉपिक को स्टार्ट करेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.